Assalam Alaikum नाज़रीन, आपका दोस्त और होस्ट फिर से एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर है। गाइस आज की वीडियो बड़ी ही कमाल की होने वाली है क्योंकि मैं review करने जा रहा हूँ adata xpg की रैम्स का, और ये Lancer RGB DDR5 में आती हैं। 6000 मेगाहर्ट्ज़ इनकी स्पीड होती है। बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, बेंच मार्क करूंगा, सब कुछ दिखाऊंगा, बिल्ड क्वालिटी की बात करूंगा, डिज़ाइन की बात करूंगा, तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी भाई, कहीं ना जाइएगा। अभी करते हैं वीडियो को स्टार्ट, स्टे ट्यून्ड। कहाँ है भाई हमारी रैम्स, कहाँ? ओ वाह, रैम्स हमारे पास सामने आ गई हैं जी। XPG की ये खूबसूरत सी रैम्स है, मेरी शर्ट के साथ मैच कर गए हैं, रेड कलर में आती हैं, बॉक्स आता है भाई रेड कलर में जी। तो सबसे पहले बात करते हैं बॉक्स की। XPG Lancer RGB DDR5 memory है, सिक्सटीन जी बी के हमारे पास टू मॉड्यूल्स हैं, 6000 मेगाहर्ट्ज़ में ये आती है गाइस। और ये सिंक क्या करती है जी, सिंक एम एस आई में ये करती है माई स्टिक लाइट सिंक के साथ, और एसरॉक में पॉलीक्रोम के साथ ये सिंक रैम कर जाती है, मतलब आप RGB अगर कंट्रोल करना चाह रहे हैं तो। बाकी इंटेल में XMP 3.0 है, AMD में EXPO है, और असूस में ओरा सिंक है, और RGB फ्यूजन 2.0 है। बाकी करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं भाई इसके अंदर है क्या, किस कलर में रैम्स हैं। ये खूबसूरत रैम्स, ये जी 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 खुल जाए भाई। ओ हो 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 हो, क्या खूबसूरत कलर में है ये हमारे सामने मौजूद है। चलो ओपन भी कर लेते हैं इसको। आहा हा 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 भाईजान क्या बिल्ड क्वालिटी है। और ये आपको देखने में फ़िलहाल जैसी मर्जी लग रही है, लेकिन मुझे यहाँ पे फील असल आ रही है मेरे हाथ में, कमाल की। और इसको करते निकालते हैं इसे हम। ओ हो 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 ये और ये दोनों मॉड्यूल्स मेरे इस वक्त हाथ में हैं, दोनों के दोनों मेरे साथ सामने मौजूद हैं। XPG की ये रैम्स DDR5 build quality कमाल की है। सामने से अगर आप देखें ये बिल्कुल, ये जो यहाँ पे यहाँ से इसकी RGB control होंगी ऑब्वियसली, ये, ये वाली चीज़ जो हैगी ब्लिंक करेगी जब आप इसको लगाएंगे। अब करते हैं इसके डिज़ाइन की बात। क्या कमाल डिज़ाइन बना दिया जी XPG वालों ने। और अगर कलर की बात करें तो ब्लैक और सिल्वर का कॉम्बो दिया गया है जो इसको बिल्कुल ही बहुत ही खूबसूरत बना देता है। और आप ये जो ऊपर देख रहे हैं ना, ये वाइट सी सारी जो पट्टी चल रही है यहाँ से लेके यहाँ तक ख़त्म होती है, ये आपकी RGB है। आप इसके कलर्स को इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। सिंगल कलर लेना चाह रहे हैं, मल्टीपल, तो वो आप पे डिपेंड करता है। अच्छा जी, साथ XPG का लोगो मेंशन किया गया है और यहाँ पे DDR5 भी मेंशन कर दिया गया है क्योंकि DDR5 की ऑब्वियसली ये रैम्स है। और फ्रंट पे भी XPG का लोगो मेंशन कर दिया गया। बड़ी ही खूबसूरत रैम है और आ, मुझे भी उम्मीद है कि आप लोगों को भी पसंद आई होगी। अब बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की। गाइज ये रैम DDR5 में आती है, 6000 मेगाहर्ट्ज़ स्पीड के साथ आती है। अगर केस लेटेंसी की बात की जाए तो वो 40 है, जो एक बहुत ही अच्छी कंसीडर की जाती है।
तो गाइस चलते हैं परफॉर्मेंस की तरफ। आ, मैं अभी टेस्ट रन करता हूँ। तो अभी देख रहे हैं आप मेमोरी, इसके अंदर थर्टी टू जी बी की जो है दोनों स्लॉट्स अभी मैंने इसके लगा दिए हैं और मैं बिल्कुल अब इसको चेक करूँगा, इसके मेमोरी टेस्ट को, और मैंने स्टार्ट कर दिया। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल। और जैसे ही टास्क मैनेजर ओपन करते हैं So you will see the performance and now just see that memory अभी इसकी 50 परसेंट फिफ्टी सिक्स परसेंट तक जा यूज़ हो रही है और सेवेंटी सेवन परसेंट पे एटी फोर पे नाइन्टी वन पे सी। और uh, अभी आप देखें इसके बाद स्टिल it's working fine. देख रहे हैं अभी टेस्ट में थोड़ा टाइम लेगा ये, जैसे ही टेस्ट कंप्लीट होता है इसका तो then hopefully you will see कोई भी एरर इसके अंदर नहीं आ रहा सी, तो it's perfectly fine. सो अभी सिक्सटीन जी बी के दो मॉड्यूल हमने इसके अंदर लगाए हुए हैं और जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे बिल्कुल देख सकते हैं अभी भी ये जो मेमोरी टेस्ट है अभी चल रहा है, ठीक है। सो बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को मस्त सब्सक्राइब भी कर दें। और see still test is running and two point five G B इसकी जो है कैश है और थर्टी टू में से राउंड अबाउट जो है नाइन्टी परसेंट तक जो है वो इसकी जो है मेमोरी यूज़ हो रही है, क्योंकि हम जो है इसके ऊपर टेक पावर अप से जो है इसका मेमोरी टेस्ट जो है वो रन करके देख रहे हैं। सो, इसके बाद हम और भी टेस्ट करेंगे, जैसे ये टेस्ट कंप्लीट होता है I will show you some other test as well. So just waiting on it. बस कंप्लीट होने वाला है ये, then you gonna see the results. और I think it's complete. Oh it's like still running, it's still running. So ये काफ़ी I think uh, लंबा टेस्ट होगा, तो हम इसको जस्ट क्विकली फॉरवर्ड करते हैं, just stay for a while. So guys आपने देख लिया होगा कोई एरर नहीं आया और इसकी जो सी एल लेटेंसी है वो भी फोर्टी है और हमने इसको रन किया है सिक्स थाउजेंड मेगा हर्ट्ज़ पे और बेहतरीन इसने काम किया है, इसमें कोई एरर नहीं आता। अगर एरर आता है तो सिस्टम बार बार जो है रीस्टार्ट होता है, but we didn't see any error here. So that's why this RAM is really nice and you can do the R G B with the softwares, control कर सकते हैं किसी भी तरीके से। सो, चलते हैं अगले टेस्ट पर।
गाइस अब हम करते हैं इस पर गेम प्ले और गेम प्ले करके देखते हैं भाई इस पर कितने एफपीएस आते हैं इस रैम पे। और अभी हमने कोई इस ग्राफिक कार्ड एक्सटर्नल से यूज़ नहीं कर रहे, हम ये जस्ट रैम की मेमोरी पे इसको चला रहे हैं, जस्ट जीपीयू पे, सही है, सीपीयू जो इसका अपना है, ठीक है। सो अभी देखते हैं गेम को बिल्कुल स्टार्ट करते हैं और देखते हैं भाई इसके एफपीएस कितने आते हैं इस गेम पे, ठीक है। और सबसे अच्छी बात इसमें यही है कि एज़ you know that कि आप आराम से जो है इसके ऊपर अपने according to the software use करके आप RGB अपने हिसाब से सेट करके इस पर कलर कर, कर सकते हैं जो आपको पसंद है कलर, उस हिसाब से आप सॉफ्टवेयर पे जो है इसलिए इसकी सेटिंग कर सकते हैं। और सी इसके CL जो है वो 40 है और जो one of the best consider की जाती है, ठीक है। और इसके बाद जी game is going to start, see game होगी अभी हमारी स्टार्ट। तो कुछ सेटिंग्स वगैरह मैं कर लूँ गेम की ताकि उस पर ये कंपेटेबल रहे। और देखते हैं कोई आ, मतलब रीस्टार्ट तो नहीं हो रहा सिस्टम बार बार, इस तरह भी करके सारी चीज़ें साथ साथ देखनी होती है ना। तो बिल्कुल आ, अभी आप मीडियम पे हम इसको चला रहे हैं तो गेम प्ले करते हैं, ठीक है गाइस। गेम ये आपके सामने गेम हो गया स्टार्ट भाईजान। ओह हो यार, कहीं लैगिंग नहीं आ रही, बेहतरीन चल रहा है, बेहतरीन चल रहा है। ये देखिए आप FPS आप बिल्कुल सामने अपनी स्क्रीन के देख सकते हैं। और अभी हमने कोई इसका GPU नहीं हम यूज़ कर रहे, जो CPU पे इसको चला के चेक कर रहे हैं। वाह, देख सकते हैं आप कौन कौन गेम्स खेलता है ये वाली, आपको पता तो होगा आप लोगों को, ठीक है। और सबसे इसकी बेहतरीन बात यह है कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं RGB के थ्रू, लाइट्स को सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो हम चलते हैं अपने फाइनल review की तरफ।
जी तो नाज़रीन, आपने होपफुली सारी वीडियो देख ली है। सारा हमने आपको इसका डिज़ाइन दिखाया, बिल्ड क्वालिटी दिखाई, ओवरक्लॉकिंग की बात की, बेंच मार्क करके दिखाए। अब हम करते हैं अपने फाइनल थॉट्स की बात। मेरी क्या थॉट्स हैं इसके बारे में? भाई मेरी तरफ से ये फुली रिकमेंडेड है, लेकिन एक इसमें थोड़ा सा कॉन्स जो है वो मैं बताता चलूँ। अगर आप इंटेल की 14 जनरेशन यूज़ कर रहे हैं और चारों के चारों स्लॉट्स में आपकी रैम लगी हुई है, then आप 6000 इसकी जो है वो स्पीड नहीं आपको मिलेगी, 4800 आपको स्पीड मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर जब चारों स्लॉट यूज़ करेंगे तो XMP जो है अनेबल नहीं होगी। ये एक थोड़ा सा कौन सा है, बाकी AMD यूज़र्स के लिए वन ऑफ द बेस्ट ये कंसीडर की जा सकती है। आप वहाँ पे ओवरक्लॉकिंग करें, जिस तरह मर्जी उसको चलाएं, 6400 मेगाहर्ट्ज़ तक ये ओवरक्लॉक करके स्पीड इसकी आप हासिल कर सकते हैं। तो होपफुली आपको वीडियो आज की पसंद आई होगी। मेरी थॉट्स मैंने आपके साथ शेयर कर दी। अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं ऑलरेडी तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, कमेंट करें, लाइक करें वीडियो को और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपका इसके साथ कैसा एक्सपीरियंस है। और जो नए लोग यूज़ करना चाह रहे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, आप मेरा प्रोमो कोड यूज़ करके और डिस्काउंट हासिल कर सकते हैं। और होपफुली आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह के रिव्यूज़ और भी देखना चाह रहे हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर दें चैनल को। अगेन दोबारा फिर किसी वीडियो में इसी तरह के रिव्यू के साथ हाजिर होंगे। इस वक्त आपका दोस्त आपका होस्ट Rja 500 आपसे इजाज़त चाहता है। वीडियो में बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।